Hello friends, welcome back to our YouTube channel. कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। और आज हम आए हैं एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं फ़िश करी, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने वाली है। आप इसको फ़िश फ्राई की तरह भी खा सकते हैं। ये हम जिस तरह से बनाएँगे, सबसे पहले हम फ़िश फ्राई बनाएँगे, उसके बाद हम इसकी जो है ग्रेवी तैयार करेंगे। तो ये जो रेसिपी है बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो सबसे पहले हमने जो फ़िश फ्राई बनाना है, उसके लिए सबसे पहले हमने फ़िश को अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। उसके बाद जो है हम उसका जो फ्राई वाला जो मसाला होता है मतलब मैरिनेशन की जो प्रोसेस होती है, वो हमने यहाँ पे करके रखी हुई है। और मैं इसका जो वीडियो है वो रिकॉर्ड करना भूल गई थी तो मैं आपको बता देती हूँ। ये इस तरह से मैंने यहाँ पे मैरिनेट करके रखी है। इसमें मैंने फ़िश फ्राई वाला मसाला और ऊपर से जो है चावल का आटा हल्का सा ऊपर से स्प्रेड किया है ताकि ये बहुत क्रंची बने। तो उसके बाद हम जो है इसको फ्राई कर लेंगे। ये बिल्कुल मीडियम आँच में मैंने इसको सेलो फ्राई किया है, इसको डीप फ्राई नहीं किया है। और चावल का आटा अगर आप हल्का सा स्प्रेड ऊपर से करते हैं तो जो इसका जो क्रंची होता है ना, ये बहुत ज़्यादा अच्छे से बनता है। अगर आप फ़िश फ्राई अकेले खाना चाहते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हैं, ये दिखने में भी बहुत ज़्यादा क्रंची लग रही है, तो बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगती है इस तरह से आप बनाएँगे। तो मैं इसका जो मसाला है मैं किसी और वीडियो में आपको मैरिनेट करके दिखा दूँगी। इस बार मैं इसका जो है रिकॉर्डिंग करना भूल गई थी। तो यहाँ पे मैंने जो है सारी जो फ़िश थे उसके पीसेस को इस तरह से फ्राई कर लिया है और इसमें बहुत ज़्यादा ऑयल की ज़रूरत नहीं होती। मैंने बिल्कुल इसमें सिर्फ आधा चम्मच जो होता है टेबल स्पून बोर्ड ऑयल डाला है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और मैंने इसको नॉन स्टिक बर्तन में फ्राई किया है। ये बिल्कुल चिपकती भी नहीं है। इस तरह से आप बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और जो है टेस्टी बनेगी। तो इस तरह से हमने जो है अपने सारी जो फ़िश थी उसको हमने फ्राई कर लिया है। और इसको आप जितना स्लो गैस पे फ्राई करेंगे उतना ही ज़्यादा ये क्रंची और टेस्टी बनेगी। अदरवाइज़ आप जल्दी जल्दी इसको पकाएंगे तो हो सकता है ये अंदर से कच्ची रह जाए। तो इस टाइम पे ये है सारी फिशेस ये बहुत अच्छे से देखिए पक चुकी थी और ऊपर से इसका कलर ब्राउन हो चुका था। तो इस टाइम पे हम इसको निकाल लेते हैं। हमने एक एक करके सारी पीसेस को निकाल लिया है और हम इसको रख देंगे। अब इसको इस तरह से अगर किसी को इसको खाना है तो वो इस तरह से भी खा सकता है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है और जब भी मैं बनाती हूँ इस तरह की तो सब लोग एक एक पीस इस तरह से ज़रूर खाते हैं। और तो अब जो बाकी के पीसेस बचे हुए हैं वो भी हम फ्राई कर लेंगे इस टाइम पर। और ये वाली जो पीसेस हैं ये और पक जाएं, उसके बाद जो है हम अगली प्रोसेस अपनी स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे मैंने जो सारे पीसेस थे वो निकाल के रख लिए थे। जिसको खाना था वो इस तरह से भी खा सकता है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इस पर हल्का सा आप नींबू स्प्रेड कीजिए और ये अनियन के पीसेस के साथ आप इसको खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है ये।
तो कभी जैसे मन नहीं करता ग्रेवी वगैरह खाने का तो आप इस तरह से इसको बना सकते हैं। तो चलिए ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे तीन बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं और यहाँ पे मैंने काफ़ी सारा लहसुन लिया है और यहाँ पे मैंने दो टुकड़े अदरक के लिए हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे चार हरी मिर्ची लिए हैं। तो अदरक के टुकड़े ज़्यादा बड़े नहीं लिए हैं छोटे छोटे ही लिए हैं। इस तरह से हम इसकी जो है ग्रेवी तैयार करेंगे। तो सबसे पहले हम जो है अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का जो है पेस्ट बना के अलग कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने इसको तैयार कर लिया है। अब हमने उसी बर्तन में जो है प्याज को भी ग्राइंड कर लिया है। मैंने प्याज को हल्का सा दरदरा रखा है, मुझे इसी तरह का पेस्ट चाहिए था। और जो पीस बचा हुआ था उसको भी मैं इसमें निकाल लेती हूँ। और जो ऑयल मैंने इसमें ऐड किया है ज़्यादा सा, अब वो मैंने ग्रेवी डालने के लिए इसमें ऐड किया है। तो सबसे पहले हमने यहाँ पे एक चम्मच भर के जीरा यूज़ किया है। जीरा हो चुका है तो मैंने यहाँ पे जो है तेज़ पत्ता यूज़ किए हैं। यहाँ पे मैंने दो तेज़ पत्ता ऐड करे हैं। उसके बाद हम ये जो है सिनामन स्टिक डालेंगे इसमें। उसके बाद हमने यहाँ पे फूल डाला है। ये गरम मसाले का जो है हम खड़े गरम मसाले यूज़ करेंगे इस तरह से। और थोड़ा सा जो है ब्लैक फ्लावर, मुझे पता नहीं आपको यहाँ पे इसको क्या बोलते हैं, बट मुझे तो इसका एग्जैक्ट नाम नहीं पता, हमने ये ऐड किया है। अब वो ये जो गरम मसाले हैं थोड़े से पक चुके थे, अब हम यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट जो है ऐड कर देंगे। इसको हम सबसे पहले अच्छी तरह से जो है भून लेंगे ताकि अदरक लहसुन जो हरी मिर्ची है वो अच्छे से पक जाए। और बाद में जब हम प्याज ऐड करेंगे तो ये जो मसाले हैं कच्चे कच्चे नहीं लगेंगे, अच्छी तरह से पक जाएँगे। तो सबसे पहले इसी को फ्राई कर लेते हैं। और ये देखिए अच्छे से पक चुका था तो अब हम यहाँ पे प्याज ऐड कर देंगे। ये प्याज हमने हल्का दरदरा रखा है ताकि ये अच्छे से पक जाए और इसका जो ऑयल है अच्छे से छूट जाए। तो ये देखिए अब हम प्याज को ऐड कर देते हैं। लगभग एक कटोरी भर के प्याज थी, क्योंकि मुझे ग्रेवी ज़्यादा पतली नहीं बनानी है, मुझे ग्रेवी हल्की सी गाढ़ी रखनी है। तो उसी हिसाब से मैंने यहाँ पे मसाला यूज़ किया है। आप चाहें तो अपनी क्वांटिटी के हिसाब से ज़्यादा कम कर सकते हैं। तो देखिए प्याज हल्की सी जो है ब्राउन होने लगी है और हम इसको और थोड़ा पकाएँगे। और यहाँ पे मैंने जो है हाफ़ टमाटर चॉप करके डाला है, छोटा-छोटा चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे ऐड किया है थोड़ा सा फ्लेवर के लिए। और ये देखिए प्याज हो चुकी है तो हम मसाले इसमें ऐड कर देते हैं। यहाँ पे मैंने जो है एक चम्मच भर के धनिया यूज़ किया है, एक चम्मच जो है हल्दी पाउडर यूज़ किया है। उसके बाद मैंने एक चम्मच भर के लाल मिर्च पाउडर यूज़ किया है। ये बहुत ज़्यादा तीखी लाल मिर्च नहीं है इसलिए मैंने ज़्यादा डाल दिया है। उसके बाद जो गरम मसाला है हम वो बाद में ऐड करेंगे। इन सारे मसालों को जो है अच्छी तरह से चला लेंगे। और प्याज देख सकते हैं आप अच्छे से पक गई है तो इसमें जो है मसाला बिल्कुल भी कच्चा कच्चा नहीं लगेगा और जो ग्रेवी है वो जल्दी से हमारी रेडी हो जाएगी।
तो अब हम यहाँ पे जो है थोड़ा सा पानी ऐड कर देते हैं ताकि मसाला अच्छे से पक जाए। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी मिलाया है आधी कटोरी से भी कम, और इस तरह से जो है इसको पकने देंगे। और अब हम यहाँ पे जो है गरम मसाला ऐड कर रहे हैं। मैंने यहाँ पे एक चम्मच भर के गरम मसाला यूज़ किया है। इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे और एक चम्मच भर के जो है नमक यूज़ किया है। इसके बाद जो है ग्रेवी को थोड़ा सा बनने देंगे, इसको पकने देंगे थोड़ी देर के लिए। और ये ऑलमोस्ट जो है पक चुकी है। तो ये देख सकते हैं आप, इसका कलर बहुत अच्छा हो गया है और ऑयल भी ऊपर छोड़ दिया है। तो इस टाइम पे हम हल्का सा धनिया इसमें ऐड करेंगे। इससे जो मसाला है वो बहुत ही ज़्यादा और टेस्टी बन जाता है। तो ये आप चाहें तो स्किप ना करें और उसमें ऐड कर देंगे ना अगर आप पहले, तो इसका जो ग्रेवी है वो और ही ज़्यादा टेस्ट इसमें बढ़ जाता है। अब मैंने यहाँ पे पानी थोड़ा सा ऐड किया है, जितना क्वांटिटी के हिसाब से आपको ग्रेवी रखनी है उस हिसाब से आप यहाँ पे पानी ऐड कर लीजिए। तो मैंने यहाँ पे इतना पानी यूज़ किया है जितना मुझे ग्रेवी बनानी है। और ये देखिए इसमें जो है बॉईल आ चुका है, अच्छे से पक चुकी है। तो इस टाइम पे जो पीस मैंने फ़िश के जो पीसेस हमने फ्राई करके रखे हुए थे वो हम ऐड कर देंगे एक एक करके। तो हमने यहाँ पे इसमें ऐड कर दिए हैं। और ये ग्रेवी मैंने बिल्कुल भी पानी वाली नहीं रखी है, मुझे ड्राई टाइप की ग्रेवी रखनी थी। मुझे डिफरेंट टाइप का जो है मैंने इस बार ट्राई किया है। हमेशा तो मैं ग्रेवी पतली बनाती थी, लेकिन इस बार मैंने थोड़ा अलग मुझे चाहिए था तो मैंने यहाँ पे नया ट्राई करके देखा है। इसी तरह से हम सारे पीसेस को जो है ऐड कर देंगे इसमें और थोड़ी देर के लिए जो है पकने देंगे, क्योंकि ये ऑलमोस्ट वैसे बन ही चुकी है तो इसको हमको ज़्यादा देर के लिए नहीं बनाना है।
और ये देखिए हमारी जो करी है फ़िश।
करी वो तैयार हो चुकी है ऑलमोस्ट। बस हम इसको जो है थोड़ा सा धनिया इसमें ऐड कर लेते हैं गार्निश करने के लिए। और इस तरह से जब आप रेसिपी ये वाली बनाएंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। और अगर आपने प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मैंने जो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आप किस तरह से बनाते हैं फ़िश करी, और मैं ज़रूर ट्राई करूँगी आपका वीडियो देखकर। एंड तब तक के लिए thank you for watching this video, have a nice day.